पंजाब के जलंधर में भाचपा से पठान कोट के विधायक और भाचपा के पंजाब प्रधान अश्वनी शर्मा ने प्रेस वारता की आप सरकार को कटाक्ष करते हुए उन्होंने हाल ही में हुई हत्याओं का जिक्र करते हुए कहा कि आप सरकार की राज में इंटरनेशनल खिलाडी की हत्या हो जाती है एक मशूर गायक की हत्या हो जाती है सरयाम फिरोती मांगी जाती है और साथ में जंडियाला गुरू में भाचपा कारेकरता की हत्या होने की बावजूद भी सरकार की आंखे नहीं खुली। उन्होंने कहा कि आप सरकार सो रही है जिससे पंजाब का लॉएन ओर्डर फिल हो गया है। पंजाब के मुख्यमंतरी भगवंतमान के इजरिवाल को छुड़वाने के लिए दिल्ली के धरनों में शामिल हो रही है। लेकिन पंजाब को उन्होंने भगवान भरों से छोड़ रखा है। इसके साथ ही वो जादातर सरकार बनने के बाद टूर पर ही रहते हैं जिससे इंडस्ट्री को सीधे तोर पर नुकसान हुआ। हाल ही में पंजाब के ACC विंग के जॉर्नल सेक्रेटरी की हत्या हो गई जिस पर सरकार ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। उन्हें हॉस्पिटल स्कैनिंग के लिए ले जाया जाता है तो वो उनके साथ सिक्योरिटी के नाम पर एक पुलिस वाला भेजते हैं और वो भी सिविल वर्दी में। इसके बाद SSP Investigation के नाम पर लीपा पोती करकर चली गई। अश्वनी शर्मा ने कहा कि आज तक पंजाब में जुतनी भी हत्या हुई हैं किसी को भी उसका इनसाफ नहीं मिला। जो सरकार जनता की रक्षा नहीं कर सकती वो सरकार निकम्मी है। और इस निकम्मी सरकार की वज़़ा से पंजाब का विकास सरुग गया है। पंजाब में गुंडाराज शराब माफिया सरयाम आगे बढ़ रहा है। और ये आपके कारेकरता सिर्फ एक दूसरे को बचानी में जुटे हैं। हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद के इजरिवाल पर सी बियाई की जांच होने पर उन्होंने कहा कि अगर पंजाब में कोई कारवाही होती है तो वो भरष्ट अचार के खिलाफ होती है। लेकिन अगर दिल्ली में किसी पर कारवाही हो तो दिल्ली सरकार खुद को इमानदारी के सर्टिफिकेट देने लगती है। आज पंजाब की आप सरकार को एक साल से ज्यादा का समय हो गया है लेकिन आप सरकार ने अपनी कोई भी कमिंटमेंट पूरी नहीं की है और भाजपा इस बात को हलके में नहीं लेगी अपने कारेकरताओं और बागी हत्याओं के इंसाफ के लिए उन्हें जो करना पड़े वो करेंगे मों करेंगे के जड़ा की कारेकरता बड़े लंबे समयतों दली समाज दे अंदर पार्टी दा विचार जाये पार्टी दी सोच जाये ओं करे रहां सी और कल भी मैंटों दसना जाना कि प्य recruited जलन्दर जिमनी चोन दे अंदर अपने दली समाज दे परिवारा नल मिलन तो बाद उना नल मीटिंग करन तो बाद ओ अम्री सरली जांदा है अपना एक साती ज़िए कारचड़ दा कारचड़ नतो बाद अपने कमरे ची चला जांदा है दो मोड़्य सेकल सवार आंदे नहीं और उदी गली दे मोड तप पंजाब मीटर दी दूरी ते मोड सैकल एक चलदा रंदा है और दोना ने अपने मूँ बनने उदे ने कमरेच जाके गोली मारदे ने वो फिर बड़ा बहादर नोजवान है गोली ओदे इत्थों जी निकल दी है इत्थों जी पार रहो जंदी है जवड़ा ओधा पूरा डेमेज हो गया है ओधा जी पूरी डेमेज है मैं रात नूँ मैं सुवाजी और पार्टी दे सड़े दूस होस्पिटल चेगे मैं तो नोँ मैं इसकर के सुना रहे हैं कि जदो सरकारा निश्टुरो जन संबेदन ही नो जन प्रशासन जदो अपनी जुम्मे वरीदा निर्वाना करे उस वेले दे हलात किस पर कारण दे है गोली चली होई है बंदा जख्मी है उते पूलिस दे नाद दे होते इक बंदा है स्कैनिंग करवान ले करवा ले लेके जा रहे हैं हालत यह है पार्टी दा एस सी बिंग दे जन्रसक्री नूं बीजेपी देनूं गोली बजी यह जबडा पटे होया है जीव डैमेज है खून ना लत पता है ओ दे उते पूलिस दे नाद दे होते एक हमला बार अगर द्वारा के होते हैं मला कर दे तो मार के चला जाए मलद सरकार नों फर्क ही नहीं है है पूलिस परशास्तन नों भी कोई फर्क नहीं है ठीक है सदे सब्चे जानतो बाद ऐस ऐस सावते आए लिकर पॉलिसी पर बात करते हुए उन्हों ने का जो इस लिकर पर पॉलिसी के कारण अर्विंद के जुरिवाल का चहरा बेनकाब हुआ हो वही लीक पॉलिसी पंज़ाब में भी लागू हुई है और यहां भी धष्टा चार करने वाले चहरे बेनकाब होंगे जोलंदर से गगन बहल की रिपोर्ट